सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी रिवीजन क्लास। बताइए भारत के मुख्य आर्थिक सलाहकार ये कौन है? तो आंसर होगा अनंत नागेश्वरन, अभी नए बने हैं। और अगर पूछे कि मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार कौन है तो विजय राघवन है। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर कौन है? अजित डोभाल है। और अभी उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी कि deputy national security adviser Vikram Misri बने थे। बताओ साहित्य अकादमी पुरस्कार कितनी भाषाओं में दिए जाते हैं? 24 भाषाओं में। 22 तो संविधान की आठवीं अनुसूची वाली हो गई, उसके अलावा एक हो गई अंग्रेजी और एक हो गई राजस्थानी। और अगर आपसे पूछे हिंदी का भी किसे मिला था? दया प्रकाश सिन्हा को सम्राट अशोक नाटक के लिए। अंग्रेजी का मिला था नमिता गोखले को थिंग टू लीव बिहाइंड नाम के नॉवेल के लिए। और अगर पूछे कि साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2021 के लिए किसे मिला? अब्दुल रज्जाक गुरना को। अच्छा, कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताओ ज्ञानपीठ पुरस्कार कितनी भाषाओं में दिया जाता है? कई बार बता चुके हैं, बताओ अब आप। अगला देखो, इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2021 ये किसने जीता? डेविड डायोप ने, जो कि फ्रांस के लेखक हैं, इनके novel at night all blood is black के लिए। और बुकर पुरस्कार पूछते तो वो डेमन गलगुट ने जीता था, जो कि साउथ अफ्रीका के लेखक हैं, उनके नॉवल द प्रॉमिस के लिए। अगला बताओ, दुनिया का पहला अनुवांशिक रूप से संशोधित यानी कि जेनेटिकली मॉडिफाइड रबड़ का पौधा कहाँ पे लगाया गया? असम के गुवाहाटी में। और इसे कहाँ पे तैयार किया गया था? भारतीय रबड़ अनुसंधान संस्थान में। तो प्रश्न तो यहाँ से भी तैयार हो गया ना कि ये भारतीय रबड़ अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? केरल में। चलो आप तो ये बताओ, अभी किसे अंतरराष्ट्रीय रबड़ अध्ययन समूह का नया अध्यक्ष बनाया गया? तो आंसर हो जाएगा के एन राघवन को। और ये अंतरराष्ट्रीय रबड़ अनुसंधान समूह का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुख्यालय कहाँ पर है? सिंगापुर में। अच्छा, अभी ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 में मेन सिंगल का टाइटल किसने जीता? राफेल नडाल ने, जो कि स्पेन के टेनिस प्लेयर हैं। और वुमेन सिंगल टाइटल किसने जीता? ऑस्ट्रेलिया की एशले बार्टी ने। और अभी 25 साल की उम्र में इन्होंने रिटायरमेंट की घोषणा भी कर दी है, संन्यास ले लिया है, ये भी ध्यान रखना। कहाँ से हैं? ऑस्ट्रेलिया से हैं। अच्छा, नदियों में night navigation mobile application launch करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना? तो आंसर होगा असम। मतलब ब्रह्मपुत्र नदी पर जल परिवहन को रात में भी बेहतर बनाने के उद्देश्य से इसने ये मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया। चलो बताओ, सार्वजनिक परिवहन के लिए रोपवे सेवा को शुरू करने वाला पहला भारतीय शहर कौन सा बना? इसका उत्तर दीजिए कमेंट बॉक्स में। अगला प्रश्न आपसे पूछेंगे कि जल जीवन मिशन के तहत सोवा हर घर जल वाला अभी जिला कौन सा बना? तो ये चंबा जिला बना है हिमाचल प्रदेश का। और बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक यानी कि बीजिंग विंटर ओलंपिक्स 2022 में कौन सा देश पदक तालिका में टॉप पे रहा था? नॉर्वे टॉप पे रहा था, 37 मेडल जीते हैं जिसमें से 16 गोल्ड हैं। और आपको याद है भारत की तरफ से एकमात्र खिलाड़ी थे जिन्होंने बीजिंग ओलंपिक में पार्टिसिपेट किया, उनका नाम है आरिफ खान, ये एक स्कीयर हैं।
और जम्मू कश्मीर से हैं ये। और बताओ, सरकार फसल बीमा पॉलिसियों को वितरित करने के लिए कौन सा अभियान चलाएगी? मेरी पॉलिसी मेरे हाथ। उद्देश्य क्या है? फसल बीमा योजना का लाभ किसानों को उनके घर पर उपलब्ध कराना इसका मुख्य उद्देश्य है। अब आपके मन में आएगा कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के बारे में बताइए। इसकी शुरुआत होती है 18 फरवरी 2016 को। कहाँ से? मध्य प्रदेश के सीहोर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसको शुरू किया था। ओमान सागर और फारस की खाड़ी को जोड़ने वाली जल संधि कौन सी है? हारमुज जल संधि। अच्छा मुझे बताओ, लाल सागर और भूमध्य सागर को जोड़ने वाली नहर कौन सी है? स्वेज नहर है। और आपको जरूर याद होगा कि स्वेज नहर में एक जहाज अटक गया था काफी समय तक, उस जहाज का नाम बताइए। और मैं आपको कई बार बीच में Current Affairs में बता भी चुका हूं, अभी आप बताओ देखो। और जिब्राल्टर जल संधि ये किस किस को जोड़ती है? अटलांटिक महासागरों को भूमध्य, अटलांटिक महासागर को भूमध्य सागर से। और जिब्राल्टर जल संधि को याद रखना, भूमध्य सागर की कुंजी भी कहते हैं। फिर बताइए, विश्व प्रत्यायन दिवस वर्ल्ड एक्रेडिटेशन डे कब मनाया गया? तो आंसर होगा 9 जून को। इसकी थीम थी accreditation supporting the implementation of the sustainable development goals. World day against child labour मनाया गया, बाल श्रम के खिलाफ विश्व दिवस 12 जून को। थीम थी act now and child labour. बताइए, अंतर्राष्ट्रीय रंगहीनता जागरूकता दिवस इंटरनेशनल एल्बिनिज्म अवेयरनेस डे 13 जून को मनाया। थीम थी स्ट्रेंथ बियॉन्ड ऑल ऑड्स। विश्व रक्तदाता दिवस वर्ल्ड ब्लड डोनर डे ये हमने 14 जून को मनाया। थीम क्या रही? Give blood and keeps the world beating. इसमें मेजबान देश था इटली। विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस 15 जून को मनाया, world elder abuse awareness day. Theme थी एक्सेस टू जस्टिस, न्याय तक पहुंच। और बुजुर्गों को लेकर के एक दिन और होता है international day of older person, जो 1 अक्टूबर को मनाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय परिवार प्रेक्षण दिवस international day of family remittance 16 जून को। थीम रही recovery and resilience through digital and financial inclusion. और परिवार से रिलेटेड एक और डे होता है अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस, 15 मई को मनाते हैं। उसकी क्या थीम थी? Families and new technologies. विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस 17 जून को, यानी कि world day to combat desertification and drought. Theme क्या रही? Restoration land recovery, we build back better with healthy land. World gastronomy day 18 जून को मनाया। ऑटिस्टिक प्राइड डे ये भी 18 जून को। और एक होता है वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे जो 2 अप्रैल को मनाते हैं। वर्ल्ड सिकल सेल दिवस 19 जून को मनाते हैं। अब पुराने महीने के Current Affairs का रिवीजन कर लेते हैं। अच्छा बताइए, किसने 2022 के स्पोर्ट स्टार एसएस अवार्ड्स में sport star of the year male का पुरस्कार जीता? तो आंसर होगा नीरज चोपड़ा ने।
अभी परम विशिष्ट सेवा पदक से भी इनको सम्मानित किया गया था। और आप जानते हो ओलंपिक में गोल्ड जीतने वाले ये पहले भारतीय एथलीट हैं, इनका संबंध है भाला फेंक से, हरियाणा के ये प्लेयर हैं। कितनी दूर अभी टोक्यो ओलंपिक में इन्होंने भाला फेंका था कि गोल्ड जीत के आए, 87.58 मीटर दूर। और इन्हीं के सम्मान में भाला फेंक दिवस मना रहे हम 7 अगस्त को। और इनके ऊपर एक बुक भी आई है अभी, गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा, जिसको लिखा है नवदीप सिंह गिल ने। पद्मश्री भी अभी इनको मिला था, ये भी याद रखना। बताइए अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 21 मार्च को। और इस बार की थीम क्या रही? वन और सतत उत्पादन और खपत। और 21 मार्च को ही वर्ल्ड डाउन सिंड्रोम डे भी मनाया जाता है, जिसकी थीम रही है समावेश का मतलब, इंक्लूजन मीन्स। अगला बताओ, नाटो सैन्य अभ्यास कोल्ड रेस्पॉन्स 2022 ये कहाँ पे आयोजित हुआ? नॉर्वे में। नाटो आपको बताए स्थापना होती 1949 में, टोटल मेंबर कंट्रीज हैं 30, हेडक्वार्टर ब्रुसेल बेल्जियम में है। और अभी इसने नेपच्यून स्ट्राइक नाम का एक समुद्री अभ्यास भी किया था, जनवरी की बात है, कहाँ पे? मेडिटेरियन सी, भूमध्य सागर में। अगला है more than just surgery, life lessons beyond the OT यानी कि ऑपरेशन थिएटर। इस बुक को किसने लिखा? डॉक्टर तेहमटन एरोच उडवाड़िया ने। विश्व मुख स्वास्थ्य दिवस वर्ल्ड ओरल हेल्थ डे कब मनाया गया? तो आंसर होगा 20 मार्च को। थीम क्या है? अपने मुंह पर गर्व करें, be proud on your mouth. और इसी तरह से आपको याद होगा वर्ल्ड हेल्थ डे होता है जो हम 7 अप्रैल को मनाते हैं। बताओ किस देश ने सुरेश रैना को स्पोर्ट्स आइकॉन पुरस्कार से सम्मानित किया? तो आंसर होगा मालदीव ने। फार्मूला वन जो बहरीन ग्रैंड प्रिक्स 2022 की पहली रेस हुई थी, ये किसने जीती थी? चार्ल्स लेक्लर्क ने। फरारी के वो ड्राइवर है, मोनाको के रहने वाले हैं। बताओ विश्व कठपुतली दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 21 मार्च को और इसकी थीम थी द सी। वैसे 21 मार्च को विश्व कविता दिवस भी हम लोगों ने मनाया। किस राज्य में पखाल दिवस मनाया गया? तो आंसर होगा उड़ीसा में। और मणिपुर के मुख्यमंत्री कौन बन गए? एन बीरेन सिंह बन गए। चलिए बताइए तुर्कमेनिस्तान के राष्ट्रपति कौन बने? सरदार बर्दीमुखमदेव। तुर्कमेनिस्तान की कैपिटल अशगबत है, करेंसी है तुर्कमेनिस्तान मनत। विश्व जल दिवस कब मनाया गया? वर्ल्ड वाटर डे 22 मार्च को। थीम थी ground water making the invisible visible. और 22 तारीख से लगातार तीन महीने आपको याद होंगे। एक तो ये 22 मार्च हो गया जल दिवस, फिर 22 अप्रैल होता है अर्थ डे, और 22 मई होता है बायोडाइवर्सिटी डे, जैव जैव विविधता दिवस। बताओ बीएनपी परिबास ओपन टूर्नामेंट 2022 में महिला एकल का खिताब किसने जीता? ईगा स्वीटेक ने, ये पोलैंड की टेनिस प्लेयर है। और मेन सिंगल जीता था यूएस के टेनिस प्लेयर टेलर फ्रिट्ज ने। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री के रूप में अभी किसने शपथ ले ली? पुष्कर सिंह धामी ने। और भारत और किस देश के बीच में एक संयुक्त सैन्य अभ्यास लेमित ये 2022 हुआ? ये मार्च में हुआ था।
सेशल्स के साथ, जो कि एक ईस्ट अफ्रीकन कंट्री है और ये हुआ भी सेशल्स में ही था। प्रित्जकर पुरस्कार 2022 जीतने वाले पहले अफ्रीकी कौन बन गए? फ्रांसिस कैरे बन गए। और किस क्षेत्र में दिया जाता है ये पुरस्कार? वास्तुकला, आर्किटेक्चर। और इंडियन सुपर लीग 2021-22 का खिताब किसने जीता? हैदराबाद फुटबॉल क्लब ने। किसको हरा के? केरला ब्लास्टर्स को। किस राज्य में डोल उत्सव या डोल यात्रा त्योहार मनाया गया? तो आंसर होगा पश्चिम बंगाल में। इसे रंगों का त्यौहार भी कहा जाता है। ये जो त्यौहार है भगवान कृष्ण और माता राधा को समर्पित है। विश्व युवा गुणवत्ता रिपोर्ट के अनुसार 2021 में दुनिया का सबसे प्रदूषित देश कौन सा रहा? तो देशों में बात करोगे तो बांग्लादेश है, भारत पांचवें स्थान पे आता है। और राजधानियों में बात करोगे कैपिटल सिटी में तो दिल्ली टॉप पे आता है, सेकंड पे ढाका है। किस भारतीय को यूनाइटेड नेशन के सलाहकार बोर्ड ने अभी शामिल किया गया था? तो जयती घोष को।
तो चलिए कल के Current Affairs को रिवाइज करेंगे। बताइए अपना जैव विविधता रजिस्टर पाने वाला पहला मेट्रो शहर कौन सा बन गया? तो आंसर होगा कोलकाता। और कहाँ पे भारत का पहला ओलंपिक मूल्य शिक्षा कार्यक्रम यानी कि ओलंपिक वैल्यूज एजुकेशन प्रोग्राम को शुरू किया गया? तो आंसर होगा उड़ीसा में। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का हेडक्वार्टर लुजैन स्विट्जरलैंड में है और प्रेसिडेंट है थॉमस बक। और 2023 में ओलंपिक समिति की जो बैठक होगी वो मुंबई में होगी। Listen to your heart the London adventure नाम की बुक को किसने लिखा? रस्किन बॉन्ड ने। कॉम्बैट एविएटर के रूप में आर्मी एविएशन कॉर्प्स में शामिल होने वाली पहली आ, महिला अधिकारी कौन बन गई? अभिलाषा बराक। स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 की थीम क्या है? और ये इसका आठवां संस्करण है, वेस्ट टू वेल्थ। और स्वच्छ भारत मिशन की शुरुआत कब होती है? 2 अक्टूबर 2014 को। मंकी पॉक्स का मामला दर्ज करने वाला पहला खाड़ी देश कौन सा बना? तो आंसर होगा यूनाइटेड अरब अमीरात। अभी हमने पढ़ा था मंकी पॉक्स के रोगियों के लिए 21 दिनों का क्वारंटाइन अनिवार्य करने वाला पहला देश कौन सा बना था? बेल्जियम। किस संस्थान ने परम पोरुल नाम से एक सुपर कंप्यूटर को स्थापित किया? तो एनआईटी तिरुचिरापल्ली में। कौन सा भारतीय राज्य वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के global network of advanced manufacturing hub में शामिल हो गया? आंध्र प्रदेश। अंतर्राष्ट्रीय परिषद और स्थायी समिति का पुनर्गठन किया गया और इसकी स्थायी समिति के अध्यक्ष कौन बने? अमित शाह, गृह मंत्री। वर्ष 2023 में क्वाड का जो पांचवा समिट होगा कहाँ पे होगा? ऑस्ट्रेलिया में। अभी इसका चौथा हुआ था टोक्यो जापान में और पहला 2021 में हुआ था यूएस में। किसने आभा मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया? तो राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण नेशनल हेल्थ अथॉरिटी ने, जिसके हेड हैं राम सेवक शर्मा। तो गाइज ये था आज का आपका रिवीजन वाला सेशन। सेशन अच्छा लगा है तो लाइक करके शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.